आगे एक क्वेश्चन दिया हुआ है जिसमें हमें बताना कि ए क्रॉस बी इस प्रकार से है कि फाइंड ए और बी, यानी कि ए सेट और बी सेट हमें बताने हैं, ठीक है। तो यहाँ से देखने पे ए क्रॉस बी है, हम जानते हैं भाई ए जो भी इसकी डेफिनेशन है उसको जानते हैं, तो क्या करते हैं भाई ए क्रॉस बी का मतलब क्या होता है, ए और बी आता है, ए डिनोट करता है फर्स्ट कंपोनेंट को, बी डिनोट करता है सेकंड कंपोनेंट को। आई बात समझ में? तो यहाँ से जो ए आएगा वो किस में से आएगा, ए में से, बी आएगा बी में से आएगा, ये तो बात है बस। यहाँ से देखिएगा तो सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन में क्या है भाई, ए क्रॉस बी क्या होता है कि वी नो दैट पी और क्यू, एम क्यू और एम आर, ये ठीक है। तो यहाँ से, अरे ये क्या लिख दिया हमने, ये नहीं लिखना था भाई, यहाँ से हमें लिखना था A comma B such that A belong to A and B belonging to B। अब यह A, A denotes the first element, ठीक है, जो ये ए है वो फर्स्ट एलिमेंट को डिनोट करता है, और जो बी है वो कौन से एलिमेंट को डिनोट करता है, सेकंड एलिमेंट को, सेकंड एलिमेंट, ठीक है, डिनोट द सेकंड एलिमेंट्स, ठीक है। ये तो यहाँ से देखने पे भाई फर्स्ट कौन कौन से हैं, यहाँ पे देखिए ये फर्स्ट है, ये फर्स्ट है, ये फर्स्ट है, ये फर्स्ट है, तो इसका मतलब कि भाई ए है, जो ए आएगा A is set of first elements, तो वो कौन से होने वाले वो देखिएगा, वो आपके लिए पी और एम होने वाले हैं, और सेकंड क्या होगा, जो बी होगा वो क्या होगा भाई, बी है वो क्या होगा, B set of second element equal to क्या आने वाले, बी, और यहाँ से क्या आएगा भाई, क्यू और आर, ये। तो इस प्रकार से अपने पास ये ए और बी आते हैं, ये आपके क्या आंसर्स हैं।